एक समय की बात है, सम्राट अकबर के महान दरबार में एक बुद्धिमान और हास्यास्पद सलाहकार नाम वाला बीरबल रहता था। बीरबल सिर्फ एक सलाहकार नहीं था, बल्कि सम्राट के लिए एक प्यारा दोस्त भी था। उनके बीच वह संबंध था जो न तोड़ा जा सकता था, जो विश्वास, सम्मान और कई साझा उत्साहजनक अनुभवों पर आधारित था। एक दिन जब अकबर और बीरबल राजमहल के बगीचे में टहल रहे थे, तो उन्हें एक प्राचीन पीपल के पेड़ के पास जाते हुए मिला। इसके फैले हुए शाखाएँ अपने हाथों की तरह बाहर आ रही थी, जैसे वे भूतों से गुफ्तगू कर रही हों। अकबर ने विशेषतः इस पेड़ की ओर देखा और उसे आश्चर्य से देखा। बीरबल, क्या तुम इस पेड़ को देखते हो? अकबर ने पूछा, महान पीपल की ओर इशारा करते हुए। किस्मत में लिखा है कि यह पेड़ हमारे साम्राज्य के जैसा पुराना है। कहते हैं कि यह उन सभी की यादों को धारण करता है जिन्होंने इसकी छांव में बैठा हुआ है। बीरबल ने उत्सुकता से प्रेरित होकर कहा, वास्तव में आपकी महारानी। यह पेड़ अनगिनत खुशी और दुख की कई कहानियों का साक्षी होगा। जब उनका सैर जारी रहा तो अकबर अचानक अपने रास्ते में रुक गए। उनकी आँखों में गंभीरता छाई हुई थी। बीरबल, मुझसे कुछ भूल गया है। किसी को वादा किया गया था, लेकिन विवरण मुझसे भटक गए हैं। बीरबल ने एक क्षण के लिए विचार किया और फिर उनकी आँखों में एक बात का पता चला। आपकी महारानी, शायद पीपल का पेड़ हमें मदद कर सकता है। कहता है कि वे लोग जो शुद्ध हृदय से मार्गदर्शन की तलाश करते हैं, उन्हें प्राचीन आत्माओं द्वारा ज्ञान प्रदान किया जाता है। उत्साहित होकर अकबर और बीरबल पीपल के पेड़ के पास आए और श्रद्धापूर्वक झुके। विवेकी पीपल की आत्माएँ, अकबर ने प्रारंभ किया। उनकी आवाज बगीचे में गूंज रही थी। मुझे अपने भूले हुए वादे को याद करने के लिए आपके मार्गदर्शन की तलाश है। कृपया मुझे अपना ज्ञान प्रदान करें। पत्तियों में हल्की हवा चली और अचानक पेड़ की गहराइयों से एक आवाज का प्रकट होने लगा। सम्राट अकबर, आपका वादा एक नम्र किसान को किया गया था जो अपनी चोरी हुई फसलों के लिए न्याय की मांग कर रहा था।
आपने नियामत और अपने लोगों के अधिकारों का पालन करने का वचन दिया था। अकबर की आँखें मान्यता के साथ फैली जैसे ही याद वापस आई। हाँ, मुझे अब याद आ गया। धन्यवाद, ओ बुद्धिमान आत्माएँ, अपने मार्गदर्शन के लिए नई स्पष्टता के साथ। अकबर ने किसान के साथ अपने वादे को पूरा किया, न्याय की सेवा सुनिश्चित की। उस दिन से पीपल का पेड़ साम्राज्य में ज्ञान और स्मृति का प्रतीक बन गया, जो उन्हें याद दिलाता था कि अपने शब्द को कैसे न भूलें। जैसे ही अकबर और बीरबल राजमहल के बगीचे को छोड़कर चले गए, उनके दिल को यह ज्ञात हो गया कि छोटे से छोटे वादे को कभी भूला नहीं जाना चाहिए, क्योंकि वे भविष्य को आकार देने और धर्म को बनाए रखने की शक्ति रखते हैं। और इस प्रकार सम्राट अकबर और बीरबल के बीच का बंध भी और मजबूत हो गया, भूले हुए वादे की बुद्धिमत्ता द्वारा स्थापित।